नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपनी ही यूट्यूब चैनल BEERU ACADEMY पर। डियर, बात करेंगे CTET रिजल्ट में लेकर के एक बड़ी गड़बड़ी देखने को सामने आई है, जिसके संदर्भ में कहीं ना कहीं जो साथी हैं हमारे CTET के, उन्होंने एक कैंपेन चलाने की बात की है। बात करेंगे DSSSB में एक बड़ी भर्ती की, जितने पद रिक्त हैं पूरा डाटा पब्लिश किया गया है। कहीं ना कहीं बीएड और बीटीसी छात्रों के लिए एक बड़ी खुशखबरी हो सकती है शिक्षक भर्ती का, जो साथी वेट कर रहे थे। तो आइए शुरुआत कर देते हैं, एक एक न्यूज आपको आर्टिकल समझाते हुए चलते हैं। डियर, जितने साथी चैनल पर पहली बार आए हैं तुरंत सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। आइए देखते हैं, आपकी स्क्रीन पर आप सबसे पहले न्यूज देख सकते हैं। CTET के रिजल्ट की जांच को अभ्यर्थियों ने चलाया कैंपेन। जैसा कि आप जानते हैं डियर कि जो CTET का रिजल्ट है वो विगत अभी तीन चार दिन पहले ही सीबीएसई के द्वारा रिलीज किया गया है। इसमें जो पूरा मामला डियर वो ये है, ये प्रकाशित हुई है न्यूज पटना से। यहाँ पर लिखा हुआ है, केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा CTET के रिजल्ट की जांच की मांग को लेकर के शिक्षक साथियों ने शनिवार को ट्विटर पर कैंपेन चलाया। बिहार की जो प्रारंभिक युवा शिक्षक संघ ने केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा CTET में पास विभिन्न अभ्यर्थियों का मार्कशीट जो है वो ट्वीट करते हुए कहा है कि जिस अभ्यर्थी को पेपर वन में 118 अंक मिले हैं उसे भला पेपर टू में महज चार अंक कैसे मिल सकते हैं। ऐसे कई साथियों के रिजल्ट वायरल हुए हैं, जिसमें जैसे आपने देखा कि बिहार में शिक्षक भर्ती चल रही है तो वहाँ पर सेकंड फेज के लिए जो भर्तियाँ होती हैं डियर, उसमें CTET की मेरिट से भर्ती की जाती है। तो जैसे सेकंड पेपर की भर्ती हो रही है तो कुछ साथियों के सेकंड पेपर में 120 अंक हैं और पहले पेपर में महज 17 अंक हैं। तो कहीं ना कहीं इसमें जो धांधली की बातें निकल कर सामने आई हैं, छात्रों के द्वारा ये मांग की जा रही है कि जो एक पेपर में 120 पाएगा वही दूसरे पेपर में महज 17 अंक कैसे पा सकता है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, 118 अंक उसको पेपर वन में मिले हैं और पेपर टू में महज चार अंक मिले हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि 118 अंक जो प्राप्त करेगा पढ़ने वाला छात्र वो अगले पेपर में चार अंक पाएगा। निश्चित तौर पर इसमें कुछ धांधलियां देखने को मिली हैं। जैसा कि आप देखते आए हैं विगत कि जब से पेपर ऑनलाइन मोड में CTET का करवाने का जो प्रोसेस है स्टार्ट हुआ है, तब से जो CTET का रिजल्ट है वो काफ़ी अच्छा आ रहा है। इस बार आपने देखा था प्राथमिक लेवल का जो CTET का रिजल्ट है उसमें 40% छात्र जो है सफल घोषित किए गए हैं। इससे पहले जब पेपर ऑनलाइन नहीं होता था 2019 में आप अगर उठा के देखें तो महज 22% अभ्यर्थी CTET को क्वालिफाई किए थे। तो कहीं ना कहीं जो ऑनलाइन एग्जाम है इसमें कहीं ना कहीं धांधली की जो संलिप्तता है उसके आसार लगे हैं। इसके संदर्भ में ट्विटर कैंपेन चलाया गया था। निकट भविष्य में देखने वाली बात होगी कि सीबीएसई के द्वारा इस पर क्या कोई ठोस कदम उठाया जाता है या नहीं। बात कर लेते हैं अगली खबर की। तो अगली खबर आपकी स्क्रीन पर लगा हुआ है, DSSSB के थ्रू वैकेंसी की बात की जा रही है कि किस विभाग में किस लेवल में कितने पद रिक्त हैं। तो आप देख सकते हैं असिस्टेंट प्राइमरी टीचर्स के जो पोस्ट है वैकनॉट वो आप देख पा रहे हैं डियर। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि एक हज़ार उन्यासी पद रिक्त हैं।
इसी तरीके से TGT, PGT, physical education, music teacher, TGT जो है कहीं ना कहीं domestic science, drawing teacher, yoga teacher, सबको अगर मिला लिया जाए तो DSSSB में लगभग सोलह हज़ार पाँच सौ छियालीस पद रिक्त हैं। तो कहीं ना कहीं जो असिस्टेंट प्राइमरी वाली है इसमें बीटीसी के भी छात्र एलिजिबल होते हैं डियर। जो tgt pgt के हैं इसमें पूरी तरीके से बीएड के छात्र भी एलिजिबल हैं और असिस्टेंट प्राइमरी वाले में भी बीएड के छात्र पूरी तरीके से पात्र किए जाते हैं DSSSB की वैकेंसी में। तो डियर देखने वाली बात यह भी होगी कि क्या इस बार माननीय सुप्रीम कोर्ट का जो आर्डर अभी तक रिजर्व है उसका असर DSSSB की इस आने वाली वैकेंसी पर पड़ता है या नहीं। लेकिन पद ये निकट भविष्य में और ज़्यादा पद इसमें बढ़ सकते हैं, लेकिन एक तय है कि लगभग बीस हज़ार पदों पर DSSSB की जो वैकेंसियां हैं वो बहुत जल्द आप लोगों को, को जल्द जो है जल्द से जल्द देखने को मिलेगी। तो आप लोग DSSSB की जो प्रिपरेशन हो वो स्टार्ट कर दीजिए डियर। तो ये आज का अपडेट वीडियो था अभी का। इस पूरे वीडियो पर आपका क्या कुछ कहना है, CTET रिजल्ट को लेकर के आपकी क्या टिप्पणी है, कमेंट जरूर कीजिएगा। DSSSB के बारे में आज की क्या राय है, कमेंट जरूर मेंशन कर दीजिएगा। Thank you.